Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट हिस्ट्री का लेक्चर वीडियो लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे एट स्टैंडर्ड के लिए एक बेहतरीन चैप्टर की जो ऑलरेडी हमने शुरुआत की थी दोस्तों, जिसका नाम है chapter number 13 fulfilment of struggle for independence. जी हाँ दोस्तों, हमें 1947 में आज़ादी तो मिल गई थी, ये आपको पता होगा, लेकिन आज़ादी होने के मिलने के बाद भी कई सारे ऐसे प्रिंसली स्टेट्स थे, इंडिपेंडेंट राज्य थे, वो हमारे इंडिया के साथ ना जुड़ना नहीं चाहते थे, जिसमें से कई सारे ऐसे देश थे। तो लगभग 600 के ऊपर ऐसे छोटे-छोटे प्रिंसली स्टेट्स थे जो राजा और महाराजाओं के कंट्रोल में था। तो वो लोग क्या बोलते थे, हम शामिल नहीं होंगे इंडिया में, क्योंकि इंडिया तो ब्रिटिश छोड़ के चली गई, तो इंडिया एक इंडिपेंडेंट कंट्री बन गया। लेकिन उसमें जो छोटे-छोटे प्रिंसली स्टेट्स थे वो उनका ये था कि यार हम क्यों आए, हम तो अलग से एक राज्य हैं, हम क्यों आए आपके इंडिया में शामिल होने, ठीक है ना। तो धीरे-धीरे ये चीजें हैं चेंज हुई। जो हमारे पहले प्राइम मिनिस्टर थे जवाहरलाल नेहरू, उनके नेतृत्व में जो होम मिनिस्टर थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, हमारे लौह पुरुष, उनकी बदौलत, उनके बहुत ज़्यादा मेहनत करने की वजह से कई सारे ऑलमोस्ट 99.99% उस टाइम पे जो प्रिंसली स्टेट्स थे वो हमारे इंडिया में शामिल होने के लिए मान गए थे और वो हमारे इंडिया का एक हिस्सा बन गए थे। लेकिन फिर भी 2 से 3 ऐसे प्रिंसली स्टेट्स थे जो फिर भी रिफ्यूज कर रहे थे और वो हमारे इंडिया में शामिल नहीं होना चाहते थे। उसमें से था जूनागढ़, सौराष्ट्र रीजन गुजरात का, दूसरा था यहाँ पे हैदराबाद, बहुत बड़ा रीजन निजाम के अंडर में, ठीक है, और तीसरा था कश्मीर। तो हमने ऑलरेडी जूनागढ़ के बारे में लेक्चर नंबर 1 में डिस्कस कर लिया था। आज हमारा लेक्चर नंबर 2 है जिसमें हम बात करेंगे किस प्रकार हैदराबाद जो था वो हमारे इंडिया में शामिल नहीं हो रहा था और किस प्रकार वो इंडिया में शामिल हुआ बाद में जाके एंड में, मानना ही पड़ा हार उसको, ठीक है ना। तो ये सब चीज हम डिस्कस कर रहे होंगे हमारे इस लेक्चर में। तो वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इंटरेस्टिंग होने वाला है सिलेबस पॉइंट ऑफ व्यू, तो वीडियो को एंड तक जरूर से देख लेना। और आप लोगों को एक चीज और बता दूं कि आपके बाकी सब्जेक्ट्स का सिलेबस पहले कंप्लीट हो चुका है, आपको बस पढ़ाई करते रहना है। कोई भी टॉपिक पढ़ना चाहते हो, कोई भी सब्जेक्ट का, जस्ट सर्च करना यूट्यूब पे जाके, हमारे वीडियोस आपको देखने मिल जाएंगे। Jrtutorials आगे लिख देना और जो भी चैप्टर जो भी सब्जेक्ट का पढ़ना चाहते हो बस सर्च कर लेना। या फिर आपके कन्वीनियंस के लिए हमने पूरा प्लेलिस्ट बनाया हुआ है जिसमें थोड़ा सा स्क्रोल करोगे तो आपको हर स्टैंडर्ड का, हर सब्जेक्ट वाइज, हर लेक्चर वाइज वीडियोस देखने मिल जाएंगे। प्रॉपर अच्छे से पढ़ाई करते रहना। और अगर आपको कुछ भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस चाहिए, कुछ भी मुझे पूछना है, तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम ग्रुप में हम बहुत सारे पीडीएफ्स और डेली टास्क डालते हैं, आपको क्या करना चाहिए दिन में, क्या नहीं करना चाहिए। तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना, नीचे लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। साथ ही में कुछ सवाल पूछना चाहते हो तो हमें कॉमेंट कर सकते हो या फिर मुझे Instagram पे पर्सनली पूछ सकते हो, उसके लिंक्स भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो फटाफट से कर लेना, ठीक है। चलिए आ जाते हैं टॉपिक के ऊपर, जो कि हमारा 8th History, ठीक है, चैप्टर नंबर 13। अब हमें आज क्या पढ़ना है, सबसे पहला हमारा आज के लिए जो टॉपिक है, जो कि अकेला हम एक ही टॉपिक पढ़ने वाले, जो कि दोस्तों यहां पे हैदराबाद मुक्ति संग्राम, यह है क्या, ठीक है, हैदराबाद मुक्ति संग्राम, ठीक है, ये टॉपिक क्या है इसको थोड़ा सा डिटेल में जानेंगे। तो सबसे पहले जैसे मैंने बोला कि हैदराबाद भी एक ऐसा प्रिंसली state था जो हमारे इंडिया में डायरेक्ट शामिल होना नहीं चाह रहा था आफ्टर द इंडिपेंडेंस। लेकिन हैदराबाद जो था ना एक बहुत ही बड़ा विशाल एक लार्ज प्रिंसली state था जिसमें बेसिकली हर टाइप के लोग रहते थे। जैसे कि अगर मैं बात करूं इसके अंदर तेलुगु, कन्नड़ और साथ ही में मराठी स्पीकिंग रीजन्स भी थे अलग अलग जगह पे, यानी कि कुछ लोग ऐसे थे जो सिर्फ मराठी बोलते थे, कुछ ऐसे लोग थे जो कन्नड़ एंड कुछ तेलुगु। इस प्रकार का एक बहुत बड़ा विशाल आज के डेट में क्या था वो बहुत बड़ा एक रीजन था, प्रिंसली state था, ठीक है। लेकिन क्या हुआ कि जब धीरे धीरे क्या हो गया कि उस टाइम पे जो राज चलता था वहां पे, आपको पता है निजाम शाही, आपको पता है ये पूरा किंगडम था उनका पहले, बहुत पहले, तो निजाम्स का ही वहां पे राज चलते आया था तभी से। और वहां पे क्या हो गया ना, जो बेसिक सिविल राइट्स होते हैं, जो आम आदमी का एक अधिकार होता है ना, वो वैसा यहाँ पे नहीं था, ठीक है ना। निजाम्स बहुत ज़्यादा वहाँ पे क्रुएल्टी के साथ एंड बहुत ज़्यादा मतलब अपने शासन के हिसाब से वो चलते थे, बहुत स्ट्रिक्ट रूल वगैरह था। तो ये जो जो आम आदमी होते थे, जो जो उनका बेसिक सिविल राइट्स होता था वो उनको नहीं मिल पाता था। इसके लिए कई सारे लोग सामने आने लगे। तो कई सारे लोग ने क्या किया, मिल के ऑर्गेनाइजेशंस क्रिएट करना शुरू कर दिया। अब क्या होता है ऑर्गेनाइजेशन, जैसे कि अभी मेरे को कुछ अधिकार मेरे को नहीं मिल रहा है तो मैं क्या करूंगा, अपना कुछ लोग को साथ में लेकर धरना बैठूंगा, धरना करूंगा, ऑर्गेनाइजेशन तैयार करूंगा, गवर्नमेंट के सामने अपील करूंगा। सेम उसी प्रकार वहां पर कुछ लोग क्या करते थे और अपना ऑर्गेनाइजेशन बनाने लगे। तो उन्होंने नॉर्मली बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन बनाए, जैसे कुछ आंध्रा के लोग तो क्या बनाने लगे, वो आंध्रा प्रदेश परिषद, आंध्र परिषद बनाने लगे। कुछ ऐसे थे तेलंगाना रीजन के, तो उन्होंने तेलंगाना रीजन में बनाया, कुछ कर्नाटका रीजन में बनाया, कर्नाटका परिषद बनाया। इस प्रकार से मराठवाड़ा ने, मराठी जो थे उधर पे मराठवाड़ा, तो इस प्रकार के कई सारी चीजें वहां पे होने लगी। और 1938 में क्या हो गया, एक व्यक्ति थे जिनका नाम था दोस्तों यहाँ पे स्वामी रामानंद तीर्थ, उन्होंने क्या फॉर्म किया, उन्होंने फॉर्म किया हैदराबाद स्टेट कांग्रेस। देखो यहाँ पे हैदराबाद स्टेट कांग्रेस किसने फॉर्म किया, एक बहुत ही महान व्यक्ति, ठीक है, जिनका नाम था यहां पे, क्या नाम था यहां पे, रामानंद तीर्थ, स्वामी रामानंद तीर्थ, उस टाइम के रामानंद तीर्थ। तो ये जो व्यक्ति थे उन्होंने क्या फॉर्म किया, हैदराबाद स्टेट कांग्रेस। कब फॉर्म फॉर्म किया, 1938 की बात है ये, ठीक है, 1938 की बात है, ये टाइम पे उन्होंने फॉर्म किया। क्योंकि यार वो सब चीजें वहां पे जब चल रही थी ना तो बहुत ज्यादा इंडिपेंडेंस वो टाइम तक चलो हुआ नहीं था, 1938 तक इंडिपेंडेंस हुआ नहीं था, लेकिन उन्होंने उस टाइम पे स्टेट कांग्रेस फॉर्म किया था। और बेसिकली क्या हो गया था कि एक हैदराबाद को एक पहचान मिलने लगा था स्टेट कांग्रेस को, ठीक है। तो ये जो स्ट्रगल था बहुत धीरे धीरे आगे बढ़ता गया एंड कई सारे जो व्यक्ति थे स्वामी रामानंद के साथ जुड़ते गए, जैसे कि उनमें से एक व्यक्ति थे नारायण रेड्डी, सिराजुल हसन तीर्थ जी, तिरमी जी, ठीक है ना। उसके बाद पीवी नरसिम्हा राव एंड एक गोविंद भाई श्रॉफ थे। पीवी नरसिम्हा राव, ये नाम तो आपने नाम सुना होगा, ये एक प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं हमारे इंडिया के। पीवी नरसिम्हा राव नाइन्टीज के आसपास, 1990 के आसपास हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर थे वो, ठीक है ना। तो ये ना बहुत अच्छे फॉलोअर्स थे, यानी कि स्वामी जी को ना बहुत अच्छी तरीके से मानते थे। इनके पीछे एक बहुत गलत स्टोरी भी है, एक मूवी है उसके ऊपर निकला हुआ, ये आपको पता होगा कि नहीं पता नहीं, बट ये ये बात नहीं करना चाहूंगा, लेकिन हम सिलेबस के हिसाब से चल रहे हैं तो वो बात मैं बोलूंगा।
ठीक है। तो स्वामी देखिए वो एक बहुत अच्छे मतलब फॉलोअर्स थे, भक्त बोलते हैं ना, उस प्रकार के थे। तो वो स्वामी जी ने हैदराबाद स्टेट कांग्रेस किया था एंड उनको बहुत सारे लोगों का यहाँ पे क्या मिला, सपोर्ट मिला, योगदान मिला। तो जुलाई में क्या हो गया कि एक, एक इंसिडेंट हुआ, जुलाई नाइनटीन कब की बात है, 1947 की बात है, ठीक है ना, जुलाई 1947 की बात है, यानी कि देखोगे तो आज़ादी के जस्ट एक महीना पहले, ठीक है ना, अगस्त में हमें आज़ादी मिली थी। तो उसके बाद क्या होता है कि तो हैदराबाद स्टेट कांग्रेस तो था ना, उन्होंने एक रिजोल्यूशन पास किया था कि जब हमें आज़ादी मिल जाएगी तो ये जो हैदराबाद जो सेक्टर है, जो हैदराबाद जो एक प्रिंसली state है ना, वो इंडिया में मर्ज कर दिया जाएगा, यानी इंडिया में पूरे देश में शामिल हो जाएगा। लेकिन इसका विरोध कौन करने लगा, जो वहां के शासक थे, जो निजाम के कंट्रोल में था। तो निजाम जो थे ना, वो ये नहीं चाहते थे कि हमारा इंडिया जो है वो किसमें आ जाए, आ, मतलब हमारा जो हैदराबाद है वो इंडिया में शामिल हो जाए, वो नहीं चाहते थे। उल्टा वो जो निजाम थे ना, वो एंटी इंडिया स्क्वाड चलाने लगे। एंटी इंडिया मतलब क्या हो गया, उल्टा वो लोग बोलते थे कि अगर हमारा देश अलग अलग हो ही रहा है, इंडिया और पाकिस्तान अलग अलग हो ही रहा है, तो हम ना इंडिया में शामिल नहीं होंगे, हम पाकिस्तान में शामिल हो जाएंगे। यानी कि निजाम्स क्या चाहते थे, जो उधर के निजाम थे वो चाहते थे कि हैदराबाद किसमें शामिल हो जाए, पाकिस्तान में शामिल हो जाए, ठीक है ना। लेकिन ये बात गलत हो जाती। तो यहां पे क्या हो गया कि ऐसा जब होने लगा यहां पे, तो ये कुछ लोग ऐसे थे वहां पे जो इस डिमांड को रिजेक्ट करने लगे कि नहीं भाई हम पाकिस्तान में शामिल नहीं होने देंगे। तो वहां पे क्या हो गया कि एक व्यक्ति थे जिसका नाम था कासिम रिजवी, जो कि एक एसोसिएट था निजाम का। कौन था? कासिम रिजवी। देखो ध्यान से, कासिम रिजवी करके एक व्यक्ति था, किसका एसोसिएट था? निजाम्स का एसोसिएट था, यानी कि एक तरीके से फ्रेंड बोल सकते हो, उनके साथी बोल सकते हो, ठीक है। तो उनका साथी था कासिम रिजवी ने, उन्होंने एक ऑर्गेनाइजेशन तैयार किया और वो ऑर्गेनाइजेशन का नाम रखा रजाकर। क्या नाम रखा उस ऑर्गेनाइजेशन का? रजाकर। रजाकर करके एक ऑर्गेनाइजेशन तैयार किया एंड वो ऑर्गेनाइजेशंस में क्या होने लगा कि हिंदुओं को दबाया जाने लगा, ठीक है ना, हिंदुओं को दबाया जाने लगा। जो इंडिया में चाहते थे कि हमारा हैदरा हैदराबाद मिल जाए, वो उनको दबाने लगे। एंड साथ में कुछ मुस्लिम्स भी थे जो वो चाहते थे कि हमारा हैदराबाद इंडिया में ही शामिल हो जाए, लेकिन वो हिंदू को तो दबा ही रहे थे, लेकिन साथ में मुस्लिम्स जो सपोर्ट कर रहे थे इंडिया में शामिल होने के लिए, उनको भी बहुत ज्यादा दबा रहे थे। तो ये सब चीज को देखते हुए, क्योंकि जो गवर्नमेंट थी वहां पे हमारे इंडिया, जब गवर्नमेंट नहीं बोल सकते आप, जो इंडिया के जो मेन पॉलिटिकल लीडर्स थे उस टाइम पे क्या होने लगा कि ये सब चीज जब देख रहे थे ना तो कि बहुत गलत हो रहा है, ये दबाया जा रहा है। तो जब हमें आजादी मिल गई उसके कुछ टाइम के बाद, यानी कि कुछ साल के बाद, यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे कि जब इंडियन गवर्नमेंट बन गई थी, हमारे हमारे देश को आज़ादी मिल गई उन्नीस सौ सैंतालीस में अगस्त के बाद, उसके बाद हमारी सरकार बन गई। तो 1948 में क्या हो गया कि इंडियन गवर्नमेंट ने ना पुलिस एक्शन ले लिया, क्योंकि देखो दे, देश की गवर्नमेंट बन गई है तो हमारे पास क्या आ गया है, पुलिस भी आ गया है। तो पुलिस में मतलब इंडियन गवर्नमेंट ने क्या कर दिया, पुलिस एक्शन ले लिया। इंडियन गवर्नमेंट ने क्या ले लिया, पुलिस एक्शन, ठीक है ना, पुलिस एक्शन ले लिया। और ये कब की बात है, ये बात है 1948 की बात है, 1948, यानी आजादी के लगभग एक साल के बाद। तो पुलिस एक्शन ले लिया गया, जिसमें क्या हो गया, फाइनली जो निजाम था उन्होंने सरेंडर कर दिया 17 सितंबर 1948 को, ठीक है ना, 17 सितंबर 1948 को क्या कर दिया, निजाम ने सरेंडर मान लिया, यानी कि अपना हार स्वीकार कर लिया, सरेंडर कर लिया। एंड जब उसको सरेंडर करना पड़ा तो फाइनली जो हैदराबाद था, जो हैदराबाद प्रिंसली state था, वो इस तरह क्या हो गया, अब वो फ्री हो गया, अब वो इंडिया में क्या हो सकता है, शामिल हो सकता है, इंडिया में वो मर्ज हो गया। तो इस प्रकार यार हैदराबाद की स्टोरी थी, किस प्रकार से हमारे इंडिया में वो शामिल हुआ और जो लोगों का स्ट्रगल था प्रिंसली state या हैदराबाद को प्रिंसली state को आ, इंडिया में शामिल करना ना, ये स्ट्रगल वाकई में सक्सेसफुल रहा है और बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूशन इसमें रहा है आर्य समाज का भी। आर्य समाज का भी काफ़ी ज़्यादा इसमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट रहा है, तब जाके ये हैदराबाद मुक्ति हो पाया है और हमारे इंडिया में शामिल हो पाया। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। एक और छोटा सा टॉपिक है, ये भी हम डिस्कस कर लेते हैं आज के इस लेक्चर में, फिर आज का लेक्चर स्टॉप करेंगे, जो कि दोस्तों कि मराठवाड़ा, जो मराठास थे, मराठवाड़ा थे, उनका क्या कंट्रीब्यूशन रहा था, contribution of Marathwada, contribution of Marathwada, Marathwada contribution कि ये जो हैदराबाद का जो जो बोलते हैं ना फ्रीनेस हुआ है, जो इंडिया में मर्जर हुआ एक तरीके से बोल सकते हो, लिबरेशन ऑफ हैदराबाद हुआ, इसमें मराठास का बहुत बड़ा रोल है, मराठवाड़ा का। तो ये जो स्ट्रगल चल रहा था वहां पे, तो स्वामी रामानंद जो तीर्थ थे, ठीक है ना, स्वामी रामानंद जो तीर्थ थे, जो कि शुरुआत किया था उन्होंने हैदराबाद state कांग्रेस की, तो यहाँ पे क्या हो गया, उनके साथ में गोविंद भाई श्रॉफ, आनंद भालेराव, अस्ताबाई वाघमारे, इनका एक बहुत बड़ा वैल्यूएबल कंट्रीब्यूशन रहा है हैदराबाद के लिबरेशन के लिए, ठीक है ना। और साथ ही में ये जो मोमेंट था, वंदे मातरम मोमेंट जो था ना, उसमें कई सारे स्टूडेंट्स ने पार्टिसिपेट किया। स्टूडेंट्स सोचो, छोटे छोटे स्टूडेंट्स जो स्कूल कॉलेजेस जाते थे, वो स्टूडेंट्स ने भी काफी ज्यादा पार्टिसिपेशन किया और ये लिबरेशन ऑफ द हैदराबाद में बहुत बड़ा योगदान दिया। और इसीलिए बहुत सारे ऐसे कई व्यक्ति जैसे कि वेद प्रकाश, श्यामलाल, गोविंद पंसारे, बाहिरजी शिंदे, श्रीधर वर्तक, जनार्दन मामा, शोएब उल्लाह खान, ये सब ने बहुत ज्यादा योगदान दिया और इन्होंने वीर गति को प्राप्त किया, यानी मार्टिडम बोलते हैं ना हम लोग, शहीद हो गए वो लोग। इतने सारे कई सारे व्यक्ति लोग ने ये सब हैदराबाद को लिबरेशन के लिए, हैदराबाद के लिबरल होने के लिए अपनी जान की कुर्बानी भी दे दी। और ये सैक्रिफाइस जो है एक इंस्पिरेशन बना, कई सारे इंडियंस के लिए इंस्पिरेशन बना और धीरे धीरे कई सारे व्यक्ति सामने आने लगे। एंड जो पीपल थे, जो लीडर्स थे मराठवाड़ा के, वो उनका एक शेर जैसा चेहरा जो है ना, लॉयन शेर जो बोलते हैं ना, वो एक तरीके से हैदराबाद के लिबरेशन के लिए काम आया। और वो घड़ी आ गई कि सेप्टेम्बर सेवनटीन्थ सितंबर के टाइम पे, ठीक है ना, सेवनटीन्थ सितंबर के टाइम पे वो घड़ी आ गई कि फाइनली आ, हमारा जो हैदराबाद था वो क्या हो गया, आ, शामिल हो गया था इंडिया में। और इसीलिए ये जो सेवनटीन्थ सितंबर का जो दिन है ना, इसको कहा जाता है दोस्तों मराठवाड़ा मुक्ति दिन। क्या कहा जाता है? मराठवाड़ा मुक्ति दिन, क्योंकि इसी दिन क्या हो गई थी, आजादी समझ लो मिल गई थी। मुक्ति दिन कब की बात है ये? सेवनटीन्थ सितंबर को, सेवनटीन सितंबर को ही मराठवाड़ा मुक्ति मुक्ति दिन के नाम से जाना जाता है। और ये इसलिए किया जाता है ताकि जो स्ट्रगल लोगों ने किया है ना, उसको एक पहचान मिल सके हैदराबाद के अंदर। और मराठवाड़ा जो है ना, नॉर्मली एक टाइम था जब हमें आज़ादी मिली थी 1947 में, 1947 में जब हमें आज़ादी मिली थी तब मराठवाड़ा को इंक्लूड नहीं किया गया था हमारे इंडिया के अंदर, लेकिन फाइनली वो टाइम आ गया दोस्तों और 1948 में कंसीडर कर लिया गया। 1948 में मराठवाड़ा को भी कंसीडर कर लिया गया कि वो हमारे इंडिया का एक पार्ट हो जाएगा और हमारे इंडिपेंडेंस में उसका भी एक हिस्सा रहेगा, तो वो भी हमारे साथ शामिल हो गया। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज़ आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। तो यही था दोस्तों हमारा आज का लेक्चर, जिसमें हमने आपको एक्सप्लेन कर दिया कि किस प्रकार हैदराबाद को आज़ादी मिली और किस प्रकार मराठास का भी, मराठवाड़ा का आ, क्या कंट्रीब्यूशन रहा है, नॉट मराठास, मराठवाड़ा का कैसा कंट्रीब्यूशन रहा, ये हमने डिस्कस कर लिया। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझ में आ गया होगा। तो इसी के साथ फिर आज का लेक्चर हम समाप्त करेंगे, लेकिन और भी बहुत सारे इश्यूज बचे हुए हैं Struggle for Independence के लिए। तो हमने दो state ऑलरेडी पढ़ लिया, जो कि था जूनागढ़ और आपका हैदराबाद, लेकिन एक और state था जो हमारे देश में इजीली शामिल नहीं हो पा रहा था, जो कि था लेक्चर नंबर थ्री में हम लोग पढ़ेंगे, जो कि था कश्मीर। तो कश्मीर का क्या इशू हुआ है, कैसे वो हुआ, क्या क्या चीजें हुई, ये हम लोग डिस्कस करेंगे हमारे अगले लेक्चर यानी कि लेक्चर नंबर थ्री में। तो आप लोग बस बने रहना हमारे साथ, आपके लिए कंटिन्यूस वीडियोस हम लेकर आते रहेंगे, प्यार दिखाते रहना, ठीक है। तो इसी के साथ वीडियो समाप्त होता है। ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कमेंट करके बताना, अपनी राय और सजेशन जरूर से देना। वीडियो पसंद आया है दोस्तों तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना एंड शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, अपने फैमिली फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ शेयर करो दोस्तों। एंड साथ ही में फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है ना, तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.